दोस्तों अगर आपने भी LG G8X smartphone को बाय किया है तो आपको पता होगा कि इस फोन का जो camera है LG ने बहुत ही अच्छा camera इस फोन में दिया है। काफी अच्छी फोटोज आप इससे निकाल सकते हो, लेकिन आप अपनी फोटोज को और भी बेटर कर सकते हो अगर आप इस फोन में Gcam को इंस्टॉल कर लो। काफी लोग ढूंढ रहे हैं भाई कि कैसे Gcam को इंस्टॉल किया जाए LG G8X में। पिछले दोस्तों एक से डेढ़ महीने पहले से मैं LG G8X में Gcam को यूज कर रहा हूं और पूरा एक्सपीरियंस किया हूं कि कैसे भाई पिक्चर क्वालिटी सच में इंप्रूव हो जाती है अगर आप Gcam का यूज करते हो। इस वीडियो में मैंने आपको APK फाइल दिया है जिसमें दिखाया है कि कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हो, कौन सा APK आपको इंस्टॉल करना है LG G8X में, कैसे यूज करना है और कुछ बेसिक सेटिंग्स कैमरे की बताई हुई हैं। अगर आप उनको पूरा फॉलो करते हो तो बहुत अच्छी अच्छी फोटोज आप LG G8X से निकाल सकते हो। इस वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा क्योंकि सारा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताया हूं। लेकिन दोस्तों अभी मेरे चैनल पर चल रहा है Realme Watch S का गिव अवे, तो अगर आपने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया है तो कार्ट में मैं लिंक दे रहा हूं, आप जाके पार्टिसिपेट करिए। बहुत जल्द इसके अनाउंसमेंट होने वाली है, तो फटाफट से इस वीडियो को देखने के बाद में आप जाके वो वीडियो देखिए और इस वाले गिव अवे के लिए आप पार्टिसिपेट हो जाइए फटाफट से। दोस्तों मैं अभी LG G8X को यूज़ कर रहा हूँ सिंगल स्क्रीन के साथ में। आप देख सकते हो ये वही फ़ोन है और इसका बेस्ट Gcam जो है उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे उसको आपको इंस्टॉल करना है, कैसे उसका सेटअप करना है, ये सब कुछ आपको इसी वीडियो में पता चलने वाला है। दोस्तों इस Gcam का जो डाउनलोड लिंक है आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आप वहां से जाके इस Gcam के APK को इंस्टॉल कर सकते हो। आपको बेसिकली डाउनलोड करना है, मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कैसे होगा। तो देख सकते हो दोस्तों डाउनलोड के अंदर में मुझे अभी दो फाइल दिख रही है, एक है Gcam का APK file और दूसरा है कॉन्फ़िगर फाइल। तो अभी जो आपको Gcam का APK file दिख रहा है इसको आपको अपने फोन में इंस्टॉल करना है। तो जस्ट इसके ऊपर में आपको एक बार क्लिक करना है, इंस्टॉल का मैसेज आपको मिलेगा और आपको इंस्टॉल के ऊपर में क्लिक कर देना होगा। थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों टाइम लगेगा और ये जो ऐप है आपके फोन में इंस्टॉल हो जाएगा सक्सेसफुली। अभी आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मुझे एक नीचे मैसेज मिल गया है कि जो APK file है वो इंस्टॉल हो चुका है। तो इसको मैं चेक कर लेता हूँ दोस्तों। अभी यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो camera का आइकन आ रहा है Gcam का है और ये दोस्तों यहाँ पर ओपन हो चुका है। इसको आपको जो परमिशन ये मांग रहा है आपको इसको अलाउ कर देना है अभी के टाइम के लिए। और अभी आप देख सकते हो कि ये जो है वो चालू हो गया है। अभी यहाँ पर दोस्तों आपको एक छोटा सा काम और करना है, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि दो फाइल आपको मिलेगी मेरे डाउनलोड लिंक में। जो दूसरी फाइल है दोस्तों वो कॉन्फ़िगर फाइल है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये एक फाइल मिल रही कॉन्फ़िगर फाइल है। अगर आप इसको जो है यूज नहीं करते हो इस Gcam के साथ में तो ये दोस्तों जो Gcam है इसको मैं आपको मैनुअली बहुत सारी सेटिंग्स को करना होगा और नहीं तो ये ऑटोमेटिकली हो जाएगा अगर आप इस वाले कॉन्फ़िगर फाइल को यूज करते हो। तो इसके लिए करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने इंटरनल स्टोरेज में आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है। न्यू फोल्डर में आपको जाना है और यहाँ पर आपको Gcam लिख देना है। तो जैसे मैंने यहाँ पर Gcam लिख दिया, इस पर आपको क्रिएट फोल्डर करना है। इसके बाद में दोस्तों इस फोल्डर को आपको ढूंढ लेना है कहाँ पर है। ये रहा दोस्तों Gcam वाला फोल्डर, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक फोल्डर और क्रिएट करना है जो होगा कॉन्फ़िग सेवन के नाम से एक फोल्डर होगा। तो मैं यहाँ पर उस फोल्डर को भी यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूँ। और देख सकते हो दोस्तों मैंने यहाँ पर दूसरा फोल्डर भी क्रिएट कर लिया। आपको क्रिएट फोल्डर पे क्लिक कर देना है। अब आपको बैक जाना है और डाउनलोड में जाना है, जहां पर आपने इन दोनों फाइल्स को डाउनलोड किया था, एपीके फाइल और कॉन्फ़िगर फाइल को। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मैंने यहां पर डाउनलोड के अंदर में मुझे ये कॉन्फ़िगर फाइल ये दिख रही है। अब आपको इस कॉन्फ़िगर फाइल को यहां से कॉपी करना है या फिर आप कट भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ से इसको कॉपी टू करता हूँ। इसके बाद इंटरनल स्टोरेज में जाता हूँ और फिर यहाँ पर आपको gcam वाले फोल्डर में जाना होगा। इसके बाद में कॉन्फ़िग सेवन का एक फोल्डर जो आपको मिलता है, इस पर जाके आपको यहाँ पर कॉपी here कर देना होगा। तो ये जो कॉन्फिग्स वाला फोल्डर है दोस्तों, उसके अंदर में ये जो कॉन्फ़िगर फाइल है कॉपी हो चुकी है। आप एक बार चेक भी कर सकते हो कि ये हुआ है कॉपी या फिर नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कॉन्फिग्स फाइल जो है वो मेरे फोन में आ चुकी है इस फोल्डर के अंदर में। अब आपको क्या करना है, फिर से आपको उसी ऐप को ओपन कर लेना है, अपने gcam ऐप को आपको ओपन करना है। और आप दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि ये जो शटर बटन है वो गैलरी प्रीव्यू के बीच में थोड़ा सा आपको स्पेस मिलता है, इस पे आपको जस्ट डबल क्लिक करना है। जैसे आप डबल क्लिक करते हो आपको यहाँ पर एक मैसेज मिल जाता है और यहाँ पर आपको रिस्टोर का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो अभी दोस्तों आपको जस्ट रिस्टोर के ऊपर में क्लिक कर देना होगा। और दोस्तों ये जो ऐप है ये फिर से रीस्टार्ट हो गई है। तो अब मतलब कि इसकी कॉन्फ़िगर फाइल इसके अंदर में सेटअप हो गई है और अब ये जो ऐप है ये पूरी तरह से वर्किंग कंडीशन में आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको छोटी सी टिप्स देता हूँ कुछ इसकी बेस्ट सेटिंग की, अगर आप उनका यूज करते हो तो काफी अच्छी फोटोज आप इससे निकाल सकते हो। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको कैमरा आइकॉन दिख रहा होगा, यहाँ पर कैमरा बेसिकली लिखा हुआ है, आपको ऐसे एक बार स्क्रॉल करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है मोशन बोल के, इसको आपको ऑफ कर देना है, इसको ऑन नहीं करना है, तो आपको इसको ऑफ कर देना है। इसके बाद में दोस्तों आपको H D R plus on है, इसको आपको जो है यहां से ऑन कर देना है एक बार। और यहां पर गूगल ए डब्ल्यू बी आपको दिख रहा है, इसको भी आपको ऑन कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको सेटिंग का आइकन एक दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और फिर यहां पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ग्रिड बोल के, ग्रिड टाइप यहां पर ऑफ है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना और थ्री बाई थ्री पर आपको कर देना है। तो बस दोस्तों यही तीन से चार सेटिंग अगर आप करते हो तो आप काफी अच्छी फोटोज gcam से निकाल सकते हो। और इसमें आपको एक नाइट साइट का भी एक ऑप्शन मिलता है और अगर आप इस पे जाते हो तो इसकी भी एक बेस्ट सेटिंग आपको बताता हूं। आपको ऐसे करना है, स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एस्ट्रो फोटोग्राफी दिखता है, इसको आपको इनेबल कर लेना है। अगर आप एस्ट्रो फोटोग्राफी के काफी ज्यादा शौकीन हो तो आप इसको इनेबल कर लो। और दोस्तों इसको यूज करने के लिए आपको अपने फोन को ट्राइपॉड पे लगाना होगा और रात के टाइम पर आप अपने छत वगैरह पर रख के एक फोटो लोगे जो लगभग चार मिनट लेता है एक फोटो को कैप्चर होने में, और काफी डिटेलिंग के साथ में आपको एस्ट्रो फोटो उसमें देखने को मिल जाती है। आगे दोस्तों मैं आपको कुछ सिंपल फोटोज यहाँ पर दिखा रहा हूँ नाइट साइट्स के और इसके नॉर्मल जो यहाँ पर कैमरा आपको मिलता है इसके, और जो इसका बिल्ट इन कैमरा है, स्टॉक कैमरा है, उसके भी आपको यहाँ पर फोटोज दिख जाएंगे आगे चल के। तो आप खुद से कंपेयर कर सकते हो कि इसका जो स्टॉक कैमरा वो अच्छा है या फिर gcam ज्यादा अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। और आपको इस ऐप की download link video description box में मिलेगी। मेरे टेलीग्राम चैनल पर आप जाके इस ऐप को और इसके कॉन्फ़िग फाइल को भी जरूर से डाउनलोड करिएगा। इसके बाद में ही ये ऐप जो है सही से आपके फोन में चलने वाली है।
उम्मीद करता हूं दोस्तों कि वीडियो आपने पूरी देखी होगी और पूरा प्रोसेस आपको पता चल गया होगा कि कैसे आप LG G8X ThinQ में Gcam को यूज कर सकते हैं, कैसे अच्छी अच्छी फोटोज आप निकाल सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा Share करिए, जिससे जिन लोगों के पास में LG G8X ThinQ है वो लोग भी Gcam का यूज करके अच्छी अच्छी फोटोज को निकाल सकें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।